Guys welcome back to my channel Smartiee zone. So guys इस वीडियो में बात करेंगे आईसीआर एग्ज़ाम 2022 के बारे में कि इसकी एग्ज़ाम डेट का क्या होगा, क्या ये चेंज होगा और इसकी एडमिट कार्ड कब तक आएगी और इसमें नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं, तो सब कुछ इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में। तो सबसे पहले गाइज हम यहाँ पर एग्ज़ाम डेट देखते हैं जो कि 25 जनवरी को मेंशन है, 25 फरवरी तक आपका यहाँ पर चलेगा। अब यहाँ पर क्या है कि अभी के टाइम पर कोरोना का सिचुएशन आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, लेकिन डेट में कोई भी चेंजेस यहाँ पर देखने को हमें नहीं मिला है। तो कैंडिडेट का ये सवाल है कि सर क्या ऑन टाइम एग्ज़ाम हो सकता है। सबसे पहली बात कि जो एग्ज़ाम है वो 25 जनवरी को होना, 25 जनवरी से शुरू होना है, ठीक है। तो एडमिट कार्ड इसके अकॉर्डिंग लगभग यहाँ पर 10 दिन पहले आना चाहिए था, यानी कि 15 जनवरी तक आपका एडमिट कार्ड आ जाना चाहिए। अगर हम देखें ऑनलाइन लास्ट डेट की जो फॉर्म फिलअप की थी वो यहाँ पर पहले थी 10 जनवरी, फिर बाद में बढ़ के हो गई 20 जनवरी, ठीक है। तो अब यहाँ पर 15 जनवरी को एडमिट कार्ड रिलीज़ करना पॉसिबल नहीं था, ठीक है, तो एडमिट कार्ड रिलीज़ नहीं हुआ। तो जब यहाँ पर फॉर्म फिलअप में डिले हो चुका है तो ये बात आप मान के चलो कि 100% फिक्स है कि जो आपके एग्ज़ाम है वो भी पोस्टपोन्ड होंगे, ठीक है। अभी तक कोई नोटिस नहीं देखने को मिला है, लेकिन आपको डेफिनेटली नोटिस देखने को मिला है। मैंने आपको ये बात पहले ही बता दिया था कि एग्ज़ाम अभी के टाइम पर पॉसिबल नहीं है कराना। अगर एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा तो कब तक होगा ये आपको ICAR technician भी जवाब नहीं देगी। जब नोटिस आएगा तो आप उस नोटिस में देख लेना कि एग्ज़ाम को पोस्टपोन करा गया है, कब तक होगा, कोई भी उसमें आंसर नहीं मिलेगा आपको। क्यों? क्योंकि कोविड का सिचुएशन बढ़ रहा है और ऊपर से आपका जो यहाँ पर लास्ट डेट था उसको भी एक्सटेंड करा गया था, तो इस डेट पर एग्ज़ाम होना कंफर्म है कि नहीं होगा, ठीक है। इस डेट पर कंफर्म है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन जब शेड्यूल्ड यहाँ पे है, अभी तक चेंजेस देखने को नहीं मिला है, तो आपको अभी इसी डेट को लेकर प्रिपरेशन करनी है। एक से दो दिन, ज़्यादा नहीं, आपके पास एक से दो दिन टाइम है, उसमें आपको यहाँ पर ICAR की ऑफिशियल वेबसाइट पे कंफर्म एक नोटिस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये टेंटेटिव शेड्यूल था, तो ये चेंज भी होता है, जैसे कि फॉर्म फिलअप का यहाँ पर डेट चेंज हो गया तो ये भी डेफिनेटली चेंज हो जाएगा। जैसे ही नोटिस आएगा सबसे पहले आपको यहाँ पर इन्फॉर्म करूँगा। देखो कोई भी एग्जाम होती है ना, उसकी एडमिट कार्ड 10 दिन पहले आ जाती है, तो 10 दिन पहले एडमिट कार्ड आएगी तभी आपके यहाँ पर एग्ज़ाम होने के चांसेस हैं, ओके। तो ये फ़िलहाल अभी एग्ज़ाम डेट का सीन है। अब हम बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन के बारे में। तो नोटिस में आप देख सकते हो ये यहाँ पर पॉइंट है जिसमें कि नॉर्मलाइजेशन के बारे में बताया गया है कि अगर एक से ज़्यादा शिफ्टों में यहाँ पर एग्ज़ाम होता है तो डेफिनेटली आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, जो कि हर एग्ज़ाम में होता है, चाहे हम रेलवे का ले लें या एसएससी का ले लें, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपका सेम है, जो यहाँ पर रेलवे वगैरह का फॉर्मूला होता है सिंपली उसी फॉर्मूला पे आपका यहाँ पर एग्ज़ाम होना है। तो ज़्यादा जो नॉर्मलाइजेशन है वो होना है, ठीक है। ज़्यादा यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं रहेगा। मैंने आपको सिंपल वे में ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो में बता दिया कि क्या यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस रहता है। तो नॉर्मलाइजेशन में दो चीज़ होता है, एक तो जो ईजीएस्ट शिफ्ट रहता है उसका नंबर घटने की चांस रहते हैं कैंडिडेट का, जो हार्डेस्ट शिफ्ट रहता है उसका यहाँ पर डेफिनेटली नंबर बढ़ता है। तो डिपेंड करता है कि आपका एग्ज़ाम कौन से शिफ्ट में हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आपके नंबर बढ़ जाते हैं और घट जाते हैं, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन इसमें हंड्रेड परसेंट होना है, नोटिफिकेशन में ही मेंशन था। तो फिलहाल ये कुछ जानकारी है। फिलो ट्यूटर ऐप पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप यहां पर रजिस्टर करके एक सक्सेसफुल फिलो ट्यूटर बन सकते हो। नंबर वन स्टेज में आपको क्या करना है, अपने नंबर से साइन इन करना है, फिर आपको अपना बेसिक एकेडमिक डिटेल डालना है, फिर आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर एक फिलो ट्यूटर कॉल ट्राई करना है जो कि मॉक रहेगा। फिर आपको अपना पिक्चर अपलोड कर देना है स्टेप थ्री में, और साथ ही साथ आपको अपनी आईडी प्रूफ भी यहाँ पर अपलोड करनी पड़ेगी। उसके बाद स्टेप फोर में आपको यहाँ पर अपना टॉपिक सेलेक्ट करना है जो आप यहाँ पर पढ़ाना चाहते हो। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर टॉपिक सेलेक्ट करो, फिर आपको यहाँ पर इंट्रोडक्शन वीडियो बनाकर डेमो वीडियो इस पर डालना पड़ेगा स्टेप फाइव में। उसके बाद स्टेप सिक्स में आपको यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिट कर देना है। वेरिफिकेशन होगा 48 आवर्स में। जैसे ही वेरिफिकेशन होगा आपको ऐप पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वेरीफाई होने के बाद आप लाइव जाकर अपने फिलो ट्यूटर की जर्नी शुरू कर सकते हो। ऐप का लिंक गाइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पर जाकर आप डाउनलोड इसे कर सकते हो। I hope कि आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि जो आपका एग्ज़ाम है वो कब होगा और क्या पोस्टपोन होगा या नहीं, ये सब तो मैंने क्लियर कर दिया। एडमिट कार्ड कब तक आएगा ये भी मैंने आपको बता दिया। तो गाइस मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.